Hi everyone, this is Pawan Sharma. Market को एनालाइज करते हैं कल के लिए। अगर निफ्टी का आपको लास्ट एनालिसिस याद हो, उस एनालिसिस में हमने कुछ पॉइंट्स डिस्कस किए थे। पॉइंट नंबर वन, जहां पर निफ्टी ने क्लोज किया है वहीं से वो बाउंस बैक करने को तैयार है। तो देखिए वहीं से एक बाउंस बैक आया। पॉइंट नंबर टू, ये जो बाउंस बैक आएगा ये स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक रहेगा बिकॉज शॉर्ट कवरिंग जबरदस्त होंगी और हो सकता है आपको एक ही दिन में 24,500 के लेवल भी देखने को मिले। हालांकि जो हमारा टारगेट था वो 350 से लेके 400 का था, बट मोमेंटम को देखते हुए 24,500 भी अचीवेबल था और उसने जो हाई बनाया ऑलमोस्ट देखिए 24,492 का हाई बनाया। तो सेकंड पॉइंट भी हमारा मैट हो गया, फर्स्ट पॉइंट भी। लेकिन इन केस ऐसा होता है कि ये लेवल अगर ब्रेक नहीं होता, मतलब ये लेवल ब्रेक हो जाता तो हमारे पास नीचे के लेवल कौन-कौन से थे अभी मत भूलिएगा क्योंकि आगे चल के वो काम आ सकते हैं। 23,885 और 20 यहाँ पर हमारे पास पास में सपोर्ट अवेलेबल था, 23,500 यहाँ पर 200 EMA अवेलेबल था। सो ये लेवल अभी नीचे की तरफ अवेलेबल है जो अब सपोर्ट की तरह काम आएंगे। और 24 एक और था हमारे पास थर्ड पॉइंट, 24,100, काफी लंबे टाइम से हम रिट्रेसमेंट बेसिस पे बात कर रहे थे कि मार्केट जब नीचे फॉल करेगा तो 24,100 का हमारे पास में एक, अ, जो support level या टारगेट नजर आ रहा है, देखिए उसने उसी लेवल के आसपास आके बाउंस बैक किया है। और अब ये जो बाउंस बैक आ गया है तो क्या ये कंटिन्यू करेगा या Bull Run है? अगर आज आप न्यूज़ देखेंगे या फिर टीवी पे देखेंगे तो भर भर के बुल्स आर बैक एंड ये और वो, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, ना कोई बुल्स आया है, ना कोई अभी आपके लिए कोई ये कहूँगा कि बहुत बड़ी मोमेंटम ऊपर की तरफ अवेलेबल है। हाँ, जब मोमेंटम चलती है और फेस्टिवल है तो बहुत सारे लोग ट्रैप हो रखे हैं। अच्छा, इस टाइम पे क्या होता है कि जैसे मार्केट में बहुत सारे लोगों ने एवरेज भी करना शुरू कर दिया था, तो जो ट्रैप हो रखे हैं वो थोड़ा सा हो सकता है 2-4-5 दिन के लिए मार्केट को ओवर एक्सटेंड करा दे, मतलब ऊपर की तरफ लिफ्ट करा दे। लेकिन पूरा का पूरा मार्केट अगर मैं कहूँ जितने भी मैच्योर ट्रेडर्स हैं इस टाइम वो वेट कर रहे हैं सेल ऑन राइज का। तो अगर आप किसी पोजीशन में फंसे हुए हैं, आपने कोई लॉन्ग बाय किया हुआ था और आप फंसे हुए हैं, तो ये राइट टाइम है जहां पर आपको निकलना चाहिए, बिकॉज अब नहीं निकले तो फिर मेजर प्रॉब्लम आपको आ जाएगी, बिकॉज इसके बाद में जो नेक्स्ट लो बनेगा वो नेक्स्ट लो आई थिंक इसी के आसपास बनेगा और इसको देखते हुए everybody is waiting for sell on rise. ठीक है, अब हमारे पास में आज की अगर बात करते हैं, और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो यार पहला काम अभी जाके सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आने वाले सारे वीडियोस के आपके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो वीडियो के नीचे होता है वहां पर आपको हमारी वेबसाइट का लिंक मिलेगा, और कुछ डीमैट अकाउंट के लिंक्स मिलेंगे, और फॉर लाइव अपडेट मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना मत भूलेगा, which is absolutely free of cost. Voodoo trading search करेंगे, ट्रेडिंग्स विद एस, तो आपको मिल जाएगा, और वी हैव अराउंड 75,000। तो अगर हमारे नाम पे कोई और चैनल चला रहा है उसको ब्लॉक कीजिएगा, और कोई पैसे मांगता है तो डेफिनेटली मत दीजिएगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे करंट क्लोजिंग बेसिस पे तो ये मार्केट राइज हुआ है, और ये जो तो ये फ्लैग पैटर्न बना है हमारे पास। आप इसको 30 मिनट पे देखेंगे, 15 मिनट पे देखेंगे, ऑलमोस्ट सेम ही नजर आएगा। तो ये फ्लैग पैटर्न है ये सिर्फ इसलिए था कि मार्केट ने जैसे हिट किया अपने, अ, एक twenty four five hundred, twenty four four hundred का हमारा टारगेट था, 500 हमारा एक्सटेंडेड टारगेट था। तो जैसे उसने इस लेवल को हिट किया, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आनी थी, ये चीज़ हमने वहां भी डिस्कस किया था कि जिसने भी कॉल बाय किए हैं एग्जिट कर लीजिए और थोड़ा सा अभी हम शॉर्ट टर्म सेलिंग आएगी, तो शॉर्ट टर्म सेलिंग का मतलब ये है कि बस इंट्राडे सेलिंग। उसके बाद में ये इस चैनल में ट्रेड किया। अब चैनल का करंट क्लोजिंग की बात करें तो 339 है। चैनल को यहाँ से ब्रेक करे या फिर चैनल यहाँ से ब्रेक करे तो हमारे लिए ट्रेड बनेगा। तो यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे तो दिस इज कमिंग अराउंड 370 के आसपास, और लोअर लेवल की बात करें तो थ्री टू नाइन्टी के आसपास। तो मैं लिख लेता हूँ उनको, दिस 24,370 एंड 24,290। मैं 300 कर सकता था, बट थोड़ा सा क्या होता है ना, राउंड नंबर जहां आता है, जैसे 300 हुआ तो जहां राउंड नंबर आता है तो उसको अवॉइड करें, बिकॉज क्या होगा कभी-कभी उस राउंड नंबर से बाउंस बैक कर जाती है मार्केट, या वहीं पे रेसिस्टेंस फेस करके नीचे गिर जाएगा। तो अगर आपको कोई भी ट्रेड लेना है तो जहां पर आपका क्लोजिंग है उसके आसपास में या जो भी support level अगर राउंड नंबर है तो 10-20 पॉइंट अकॉर्डिंगली, मतलब 10-20 पॉइंट निफ्टी में अगर कोई स्टॉक है 2-4 पॉइंट भी हो सकते हैं, 20 पॉइंट भी हो सकते हैं, depending upon the price of the entity. तो आप थोड़ा सा ऊपर नीचे करके रखिएगा। ये लेवल अगर ब्रेक करता है तो पहला टारगेट रहेगा 24,500 का और 550 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा। अब कोई भी ट्रेड मत लीजिएगा करंट एक्सपायरी पे, अगर आपको होल्ड करने की उम्मीद है, अगर आप 2-3 दिन होल्ड करना है तो करंट एक्सपायरी मत लीजिएगा, अगर आपको होल्ड नहीं करना है तो चलेगा। तो यहाँ पर मैं जो आपको हेजिंग के लिए दे रहा हूँ ये मैं नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए दे रहा हूँ। तो अगर आपको होल्ड करना है तो 300 पॉइंट का आप ऊपर जाकर अपना कॉल सेल कीजिएगा, और अगर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मुझे होल्ड नहीं करना तो 200 पॉइंट का, बिकॉज क्या होता है करंट एक्सपायरी पे आउट ऑफ मनी में प्रीमियम नहीं मिलेगा, इसलिए बहुत ऊपर जाके कोई फायदा नहीं होता। So that's why if you are a kind of trader जिसको लगेगा प्रॉफिट में चल रहा है आपका ट्रेड, आपको होल्ड करना है, मुझे तो ये ठीक लगता है कि अगर होल्ड करना पड़े तो कर सकते हैं, तो 300 पॉइंट ठीक रहेगा। ये टारगेट रहेंगे राइजिंग साइड के लिए। फॉलिंग साइड में हमारे पास ये लेवल अगर गया तो सीधा पड़ेगा 180 पे, जहां पर हमारे पास में देखिएगा ये लेवल आपको मिलेगा 150 180 का, और सेकंड हमारे पास जाएगा विच इज कमिंग अराउंड 140 से लेके 100 का टारगेट रहेगा, बिकॉज यहीं पर हमारे पास नेक्स्ट अवेलेबल सपोर्ट है। और यहाँ पर भी जब आप सेल करेंगे पुट को तो अकॉर्डिंगली अपना पुट सेल कीजिएगा। और यहाँ पर जो भी लेवल हमने डिस्कस किए हैं आपको समझाने के लिए हैं, कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। In case you are taking any trade please do consult with your financial advisor. और ये आउटलुक रहेगा हमारा निफ्टी के लिए। नेक्स्ट हमारे पास में है बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी अपने इस जोन को छोड़ ही नहीं रहा है, जब भी कुछ होता है ऊपर भागता है तो यहाँ पे आकर रुक जाता है, नीचे गिरता है तो वापस जाकर उसको अचीव कर लेता है। जोन का जो अपर लेवल हमारे पास में है ये है 51,350 का लेवल, ये देखिएगा यहीं पर है, तो आपको इसी के ऊपर बाय मिलेगा। इसके ऊपर जो आपका टारगेट हर बार बनता है वो बनता है 550 का, और 650 से लेके 700 का टारगेट बनता है। कल हमारा फाइनेंशियल निफ्टी का एक्सपायरी है, परसों बैंक निफ्टी का है, तो डेफिनेटली परसों का एक्सपायरी नहीं लेना है आपको। अब आपको नेक्स्ट वेडनेसडे का एक्सपायरी लेना है और 500 पॉइंट ऊपर जाकर अपना हेज कीजिएगा, कॉल सेल कीजिएगा। ये हमारे पास मैंने 20 EMA प्लॉट किया हुआ है, 21 EMA। क्या होता है जब भी आप 21, अ, जैसे अगर आप बॉलिंजर बैंड यूज करते हैं तो बॉलिंजर बैंड का जो मिडिल बैंड होता है उसका 21 होता है। सो ये हमारे लिए इमीडिएट सपोर्ट निकल के आएगा। होल्ड करके यहाँ पर अगर होल्ड करके राइज करना शुरू करेगा तो डेफिनेटली आपको काफी सपोर्ट करेगा। तो इसके नीचे भी अपना छोटा सा स्टॉप लॉस लेकर आप अपना ट्रेड ले सकते हैं।
इन केस ऐसा होता है कि यार ऊपर नहीं जाता है और नीचे गिरना शुरू करेगा, तो याद रखिएगा यहाँ से आपके पास इमीडिएट सपोर्ट कहाँ पर आ रहा है, इमीडिएट सपोर्ट निकल के आ रहा है 51,100 का। तो मुझे लगता है कि मुझे इसी के नीचे जाने के बाद में कोई भी पुट बाय करना चाहिए। हालांकि यहाँ पर अगर ऐसा होता है कि, अ, 350 को होल्ड नहीं करता है तो आप सेल ऑन राइज कर सकते हैं इंट्राडे में, सेल ऑन राइज, राइट। उसमें आपका पहला टारगेट रहेगा, अ, 200 का और सेकंड टारगेट रहेगा 100 का। बट इसके जो अगर, अ, फ्लैट ओपन करता है तो मैं वेट करना चाहूँगा 100 के ब्रेक होने का, बिकॉज ये वो लेवल है जहां से हर बार बाउंस बैक कर जाता है, तो बेटर है ना इसको, अ, वेट करें। ये ब्रेक होगा तो फोर्टी, सॉरी, 50, अ, आपके पास 950 का रहेगा और 5800 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा। एंड वंस अगेन यहाँ पर भी आप 500 पॉइंट्स का, अ, हेज करके पुट सेल कर सकते हैं आउट ऑफ मनी में इन बैंक निफ्टी। नेक्स्ट हमारे पास में आएगा mid cap Nifty. Mid cap Nifty में क्या कीजिएगा, जितने भी रिसेंट हाई हैं, रिसेंट वाले, ऊपर वाले नहीं, इन सबको एक ट्रेंड लाइन से कनेक्ट कीजिएगा। यहां से लेना पड़ेगा मुझे, इधर वाले से और ऐसे देखिएगा। अगर आप चेक करेंगे तो लास्ट क्लोजिंग इसी के आसपास हुआ है, मतलब ये हमारे लिए रेसिस्टेंस बन गया। तो आप इसको मार्क कीजिएगा आर वन के नाम से और ये हो गया आपका ट्वेंटी वन ए में आर टू। और अगर आप चेक करेंगे इस तरह से अगर आप मार्क करते हैं तो this is coming around a kind of support. तो पहले मैं क्या करता हूँ, इस वाले रेसिस्टेंस को चेक करता हूँ। करंट क्लोजिंग 472 का है और यहाँ पर जो ये रेसिस्टेंस है हमारे पास, अ, ये रहेगा 12500 का। और नीचे की तरफ अगर मैं देखता हूँ यहाँ पर ये बन रहा है 450 का, 12450। तो मैंने क्या किया है, इन दोनों लेवल्स को जो भी हमारे पास ये मार्किंग है उसको मैंने, अ, नंबर्स में कन्वर्ट कर दिया। तो ये हमारे पास आ गया 450 कर लेते, 440 कर लेते, 10 पॉइंट छोड़ देते हैं। इसके ऊपर अगर भागता है तो हमारा डायरेक्टली इसी को हिट करने के लिए भागेगा। तो 12600 का पहला टारगेट रहेगा, 625 का सेकंड टारगेट रहेगा। यहां पर हेज करने के लिए आप यूज करेंगे, अ, 250 पॉइंट। अगर होल्ड करना है तो 300 पॉइंट का आप हेज कीजिएगा। ये ब्रेक करेगा तो हमारे पास सपोर्ट कहां पर आ रहा है, हमारे पास सपोर्ट आ रहा है 350 का और 300 का सेकंड सपोर्ट आ रहा है, बिकॉज जब ये नीचे गिर के होल्ड किया था तो इसी लेवल के आसपास इसने देखिए यहाँ पर इसी पे यहाँ पर जो नेक लाइन बना था ये नेक लाइन आपको यहाँ मिलेगा which is coming around 12300। और यहाँ भी आप अपना जो सेल करेंगे वो अकॉर्डिंगली कीजिएगा, 250 फॉर इंट्राडे, 300 for if in case you want to hold. और ये आउटलुक रहेगा हमारा मिड कैप के लिए। चलिए अब कुछ स्टॉक्स के चार्ट को भी स्टडी कर लेते हैं। आज जो हमने स्टॉक सेलेक्ट किए हैं वो मोमेंटम बेस्ड स्टॉक है। मोमेंटम मतलब उन्होंने क्या किया है, भागे हैं और 21 ईएमए पे सपोर्ट ले लिया है। तो हमारे लिए आसान रहेगा कि उसको होल्ड कर लेते हैं तो बढ़िया है, नहीं होल्ड कर पाते तो सेल बनेगा और होल्ड करके बाउंस बैक करेंगे तो हमारे लिए एक अच्छा बाउ-, अ, जो है बाय बनेगा। तो पहला पिक रहेगा डीएलएफ। तो डीएलएफ देखिएगा ऑलमोस्ट उसी के आसपास में है। तो आप क्या करना है, जितने भी हमारे पास रिसेंट में इनको ऐसे कनेक्ट कीजिएगा और यहां पर देखिएगा इसको कुछ ऐसे कनेक्ट कीजिएगा। तो जो पुराने लेवल्स हैं वही आपके लिए काम करेंगे। अभी हमारे पास में बन रहा है एट, अ, एट, अ, ट्वेंटी थ्री का क्लोजिंग है। तो जो लोअर लेवल है जो मैंने मार्क किया है तो देखिएगा ये आपके पास में 816 है। तो हम क्या करेंगे, 816 में यहां पर देख लेता हूं और ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो ये आपके पास बनेगा समवेयर क्लोज टू, ये देखिएगा इसको ब्रेक करता है। सो ये हमारे पास में 826, 827 है, तो 827 हम कर लेते हैं यहाँ पे। So this will be eight, uh, sorry this one 827।
ये ब्रेक करेगा तो आपका सेल बनता है 808, 800 के टारगेट के लिए 6 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखेगा। ये ब्रेक करता है तो हमारे पास में राइजिंग साइड में 835 एंड 843 के टारगेट के लिए आपका बाय बनेगा और यहाँ पर इसके आसपास हो सकता है आपको 840 का ही थोड़ा टारगेट मिले, तो जैसे जैसे ऊपर जाता है अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखेगा। और डीएलएफ। सेकंड हमारे पास में है लॉरस लैब। जितने भी हमारे फार्मा स्टॉक्स हैं कहीं ना कहीं एग्जॉशन शो कर रहे हैं, तो ये जो लास्ट ब्रेथ लेते हैं ना, लास्ट भागने वाला काम करते हैं, तो मुझे लग रहा है आजकल वही कर रहे हैं। अगर आप देखेंगे इसने क्या किया है, 20 मूविंग एवरेज से बाउंस बैक किया है। तो डीएलएफ को अगर आप ऐसे समझेंगे तो ये बाउंस बैक की बात कर रहा था, तो नीचे के लिए आपके अगर यहाँ पर डीएलएफ की बात कर रहा हूँ, अगर इस तरह से ब्रेक कर जाए तो सेल बन जाएगा। यहाँ पर अगर हम लॉरस की बात करें, लॉरस लैब ने क्या किया है, राइज करने के बाद में तो ये जो आपके पास लास्ट वो है ना, this is a kind of I would say, ये आपके पास में ये गड़बड़ हो गया यहाँ पर, रुकिएगा एक सेकंड, तो ये हमने मार्क कर दिया है। देखिए यहाँ से राइज किया और यहाँ पर भी उसने फ्लैग पैटर्न बनाया है और फ्लैग पैटर्न के साथ साथ थोड़ा सा अगर इसको ऐसे एक्सटेंड कर लेंगे, it will give you a look of breakout. तो हमारे पास में क्या है, आ, 496 का ब्रेकआउट है, तो आराम से ये 500 टच करेगा और 505 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा, 4 रुपए का स्टॉप लॉस रखेगा। इन केस ऐसा होता कि यार ऊपर नहीं जाता है, यहीं से गिरना शुरू करेगा, तो ये हमारे पास, आ, 489 का टारगेट है, जो मतलब नीचे का जो लेवल है, ये ब्रेक करेगा तो फर्दर फॉल करेगा। तो 484 और 480 के टारगेट के लिए आपका फॉल करेगा इन केस ये ब्रेक होता है, और ये ब्रेक करेगा तो आपका बाय बनता है। यहाँ भी 4 रुपए का स्टॉप लॉस रखेगा लॉरस लैब के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास में है इंडस टावर। इंडस टावर में भी देखिएगा, इंडस टावर में क्या हुआ है, छोटा सा राइज के बाद में इंडस टावर ने पूरा दिन एक ही छोटे से जोन में ट्रेड किया है और ये काइंड ऑफ रेक्टेंगल पैटर्न बनाया है। करंट क्लोजिंग की बात करें तो करंट, अ, क्लोजिंग हमारे पास 346 की है। ऊपर का ये लेवल हमारे पास ये है, हमारे पास में अगर इसको मैं चेक करता हूँ, this is coming around 340, I think 349 आ रहा है, अगर चेक करते हैं, हाँ 349, तो 349 हमारे पास में राइजिंग साइड में है और फॉलिंग साइड में देखिएगा आपके पास में 344 है। ये ब्रेक हो गया तो 52 और 55 के टारगेट बनेंगे, 3 रुपए का स्टॉप लॉस लेकर आप बाय इनिशिएट कर सकते हैं। ये ब्रेक हुआ तो 40 और 37 के टारगेट बनेंगे। वंस अगेन इधर भी आप 3 रुपीज का जो है स्टॉप लॉस रखेगा। और ये रहेगी हमारी एनालिसिस कल के ट्रेडिंग डे के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, until then take care guys, bye bye.